कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ बहुत शानदार होंगे। तो पिछली क्लास में हमने ट्रिग्नोमेट्री और डिफरेंशिएशन पढ़ा और इस लेक्चर में हम Integration और ग्राफ और कुछ और बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे जो आपके मैथ्स को स्ट्रॉन्ग करेगी। और ये मैथ्स हम मैथ्स के पर्पज़ के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, हम फिजिक्स के लिए मैथ पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि ये Integration होता क्या है। सो Integration का मतलब होता है समेशन, यानी कि जोड़ना। Integration का मतलब होता है समेशन। क्या होता है भैया? समेशन। समेशन का मतलब क्या होता है भैया? जोड़ना। यानी कि जब हम छोटी छोटी चीज़ों को, स्मॉल स्मॉल एलिमेंट को जोड़ते हैं तो इस जोड़ने की प्रोसेस को ही क्या बोलते हैं? Integration बोलते हैं। So this is basically reverse process of differentiation. क्या है ये? रिवर्स प्रोसेस है किसकी? डिफरेंशिएशन की। So this is the reverse process of differentiation. इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। Integration का जो साइन होता है, सो this type, ये ऐसा टाइप का जो साइन होता है, this is sign of integration. ऐसे गोला नहीं लगाना है, this is only the integration sign, okay. और Integration अगर dx मैंने लिख दिया तो Integration ऑफ dx क्या होता है? ये होता है x, और इसमें हमें एक कांस्टेंट ऐड करते हैं तो x प्लस सिक्स। और यहाँ से अगर मैं Integration ऑफ फाइव डी एक्स करूँ तो फाइव बाहर आ जाएगा और ये फिर डी एक्स ही हो जाएगा, तो यानी कि इसका Integration क्या हो जाएगा? फाइव एक्स प्लस सी। अगर कोई दूसरा डिजिट है, समझो Integration टेन डी एक्स, इसका मतलब हो गया टेन तो बाहर आ गया, Integration डी एक्स हो गया, और Integration डी एक्स क्या होता है? एक्स होता है, तो ये टेन एक्स प्लस सी हो गया। तो अगर कोई भी कांस्टेंट है उसका Integration करते हैं तो जिसके रिस्पेक्ट में हम Integration कर रहे हैं वही लिख देते हैं। जैसे x के रिस्पेक्ट में यहाँ पे कर रहे हैं तो फाइव के साथ x लिख दिया, ओके। बढ़ते हैं आगे। और Integration में अगला जो महत्वपूर्ण फॉर्मूला होता है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है, Integration ऑफ x की पावर n डी एक्स। इसका जो वैल्यू निकल के आती है वो आती है x की power n plus one divide by n plus one, और साथ में ये कांस्टेंट। कांस्टेंट हमेशा इनडेफिनिट इंटीग्रल के केस में ऐड करते हैं। डेफिनेट इंटीग्रल के केस में तो हमें lower to upper limit given होती है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। जैसे कोई एग्जाम्पल से देखते हैं यहाँ पे, अगर इसको हमें इसे सॉल्व करना है, ऐसा कोई क्वेश्चन ले लेते हैं पहले। जैसे समझो ऐसा क्वेश्चन है, Integration ऑफ सिक्स एक्स स्क्वायर, क्या कर रहे हैं हम, integration of six x square. So integration of six x square d x, अगर आप ऐसे कर रहे हो तो क्या करना है, सिक्स तो बाहर आ गया, बचा क्या एक्स स्क्वायर डी एक्स। अब एक्स स्क्वायर डी एक्स का हमें Integration करना है तो जाहिर सी बात है एक्स की पावर एन लगाना है, तो ये सिक्स रहेगा, एक्स की पावर एन, एन कितना है आपका टू है, तो एन प्लस वन यानी कि two plus one divide by two plus one और प्लस प्लस में क्या करना है कांस्टेंट। तो यहाँ से क्या निकल के आता है six x cube divide by three, तो थ्री से अगर कैंसिल आउट किया तो टू आ गया प्लस सी, तो यहाँ से आपका two x cube plus c, इसका क्या हो गया डिफ्रेंसिएशन सॉरी Integration हो गया। ठीक है, तो ऐसे ही Integration हम कर सकते हैं। फिर अगला आता है हमारा Integration ऑफ, ये फॉर्मूले हैं Integration में ज़्यादा फॉर्मूले याद नहीं रखने आपको, sine x d x. So integration of sine x d x होता है minus cos x plus c, and integration cos x d x जो होगा वो हो जाएगा आपका साइन एक्स प्लस सी। एक और Integration आपको याद रखना है one by x d x, तो इसका Integration हो जाता है लॉग एक्स, और Integration ई की पावर एक्स डी एक्स, इसका जो Integration होता है वो होता है ई की पावर एक्स। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखने हैं in case of integration. Physics में कुछ बेसिक Integration करने की ज़रूरत पड़ती है तो ये फॉर्मूलों का यूज़ वहाँ पे किया जाता है। इससे पहले मैंने क्या बताया था, Integration ऑफ कांस्टेंट टर्म यानी एक्स डी एक्स अगर करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा x, integration of any constant c d x अगर हम कर रहे हैं तो ये क्या आ जाएगा सी एक्स आ जाएगा, c will be any constant. Okay, integration x की पावर एन डी एक्स हमने क्या करा था, तो एक्स की power n plus one divide by n plus one. So you have to remember all these फॉर्मूले। कुछ क्वेश्चन करते हैं जिससे बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी आपकी। जैसे एक क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आपको आ जाएगा Integration ई की power x plus one by x plus two x square plus three plus sine x. तो यहाँ से बहुत सारे फॉर्मूले भी आपको कवर अप हो जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले e की पावर x का अगर हम Integration करते हैं तो ये हो जाता है e की पावर x, one by x का हो जाता है लॉग x, यहाँ पे टू है और एक्स स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री, प्लस थ्री है, थ्री का अगर Integration करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा, और साइन का जो Integration होता है माइनस कॉस एक्स और प्लस क्या हो जाएगा कांस्टेंट। तो ये हो गया इसका Integration. अगला एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, सिंपल सा ये भी क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कहता है कि आपको करना है भैया integration of cos x plus three into x की power one by two plus three by x plus four by x square. इसका हमें क्या करना है, डिफरेंस सॉरी Integration करना है, ठीक है। तो यहाँ से कॉस एक्स का हो जाएगा sine x plus three x की पावर वन बाई टू, यानी थ्री एक्स की पावर वन बाई टू में वन ऐड करना है, तो ये बेसिकली क्या हो जाएगा थ्री बाई टू। भाई एक में आधा ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा थ्री बाई टू, और यहाँ से ये क्या हो जाएगा थ्री बाई टू, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा टू। यहाँ पे थ्री बाहर निकालेंगे तो वन बाई एक्स हो जाएगा, वन बाई एक्स का क्या होता है लॉग एक्स प्लस ये फोर एक्स की पावर माइनस टू हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये, तो ये हो जाएगा फोर एक्स की पावर, ऊपर गया तो क्या हो गया माइनस टू, और माइनस टू में वन ऐड किया तो माइनस वन, और नीचे भी क्या करेंगे माइनस टू प्लस वन, तो यहाँ पे भी माइनस वन हो गया। फर्दर अगर इसको सॉल्व करें तो साइन एक्स कंटिन्यू आ जाएगा, प्लस ये टू ऊपर जाएगा टू एक्स की पावर थ्री बाई टू आ जाएगा, प्लस थ्री लॉग एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे ये माइनस वन है नीचे तो माइनस हम कर लेते हैं और फोर डिवाइड बाई एक्स लिख लेते हैं। So this is the integration of that particular function, और साथ में कांस्टेंट ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब अगला ऐसे क्वेश्चन हम एक और आपको फॉर्मेट याद रखना है। मान लो ऐसा है integration two x plus one का होल क्यूब डी एक्स, इसका Integration करना है। तो आपको करना क्या है, इस पूरे के पूरे टर्म को आपको टी मान लेना है, तो ये टी क्यूब हो जाएगा। वैसे तो इसको डिटेल में पढ़ाते हैं, लेकिन आपको बस सिंपली याद रखना है। क्या करना है, टी क्यूब मान लेना है। तो टी क्यूब का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, Integration करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टी की पावर फोर डिवाइड बाई फोर, यही होगा ना। यानी कि टी की जगह पे क्या है, टू एक्स प्लस वन की पावर फोर डिवाइड बाई फोर। इतनी बात समझ में आ गई। जो ये अंदर वाला टर्म है जिसको हमने टी कंसीडर करा है उसका नीचे डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो ये इसका डिफ्रेंशिएशन करना है d by by d x two x plus one. तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, टू एक्स प्लस वन की पावर फोर डिवाइड बाई फोर, और यहाँ पे टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा टू, और वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स प्लस वन की पावर फोर डिवाइड बाई एट।
और साथ में क्या करेंगे, कांस्टेंट ऐड करेंगे। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। जब कभी भी कोई भी टर्म पावर में हो, एक सिंगल फंक्शन ना हो, मल्टीपल फंक्शन हो, तो हम उसको t मान लेते हैं और उसका नीचे डिनोमिनेटर पे जाके क्या कर देते हैं, डिफरेंशिएशन कर देते हैं। सो आई होप ये चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। जैसे अगला क्वेश्चन आप देखो, जैसे मान लो ये Integration है x square plus three x plus four की whole power four d x, तो हमें क्या मानना है, इसको t मान लेना है या इस पूरे को पूरे एक सिंगल फंक्शन मान लेना है और उसका Integration कर देना है। तो ये x square plus three x plus four, x की पावर एन वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगा दो, ये पूरा t की पावर एन लगा दो, तो इसका एन लगाओगे तो एन प्लस वन यानी ये फाइव हो जाएगा, नीचे भी क्या हो जाएगा फाइव। अब हमें क्या करना है, इस वाले का हमें नीचे डिफ्रेंसिएशन करना है। So d by by d x मैं लिख भी देता हूँ एक step, x square plus three x plus four, तो यहाँ से आएगा क्या, x square plus three x plus four की पावर हो गई फाइव। डिवाइड में क्या होगा, ये फाइव है और साथ में आएगा क्या, ये टू एक्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा थ्री, तो ये आ गया क्या इसका Integration, प्लस आप कांस्टेंट कर सकते हैं। सो आई होप कि Integration आपको क्लियर हुआ होगा। अब डेफिनेट इंटीग्रल की बात कर देते हैं। अब ये, ये सारे इनडेफिनेट इंटीग्रल थे, हम डेफिनेट इंटीग्रल की बात करते हैं। जैसे मान लो एक क्वेश्चन है, इंटीग्रेट करना है जीरो से टू के बीच में, फंक्शन है four x cube plus two x square plus two x plus one d x, इसको इंटीग्रेट करना है, लिमिट क्या है जीरो से टू, तो सिंपली इसका पहले Integration कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका फोर एक्स की power four divide by four plus two x cube divide by three plus two x square divide by two और प्लस क्या हो जाएगा एक्स, और लिमिट क्या है जीरो से टू के बीच में। अब देखो आगे, ये चार इस चार को काटेगा, ये दो इस दो को काटेगा, तो यहाँ पे क्या आ गया एक्स की power four plus two x की power four plus x square plus x, और लिमिट क्या है जीरो से टू। अब जो लिमिट होती है, एक बार टू रखते हैं फिर माइनस करते हैं, एक बार अपर लिमिट रखते हैं और एक बार लोअर लिमिट करते हैं रखते हैं इस वेरिएबल की जगह पे, और उसको क्या कर देते हैं माइनस। तो लोअर लिमिट रखने से जीरो ही आ जाएगा, तो अपर लिमिट रखते हैं सिर्फ। तो ये टू की पावर कितना हो गया फोर प्लस ये टू इंटू टू की पावर कितना हो गया भाई, ये थ्री था ना, तो यहाँ पे थ्री आएगा, तो ये थ्री हो गया, प्लस टू की पावर टू हो गया, प्लस टू हो गया। तो भी दो की पावर अगर हम चार करें तो ये आ जाएगा हमारा कितना, सिक्सटीन, प्लस ये भी दो की पावर चार ही बन गया तो ये भी क्या हो गया, सिक्सटीन। यहाँ पे डिवाइड बाई थ्री भी तो है, ये डिवाइड बाई थ्री, ये डिवाइड बाई थ्री तो भूल ही गए थे, ये भी डिवाइड बाई थ्री होगा, यहाँ पे भी डिवाइड बाई थ्री हो जाएगा। समझ में आ रही बात? प्लस क्या है, टू की पावर टू कितना होता है, तो टू की पावर टू होता है फोर और प्लस टू। तो यहाँ से निकल के क्या आएगा भाई, ये सोलह और ये चार बीस और ये दो बाईस, तो यहाँ पे क्या हो गया twenty two plus sixteen by three. अगर एलसीएम लेते हैं तो ये थ्री हो गया, ये सिक्सटी सिक्स हो गया, प्लस क्या हो गया सिक्सटीन, तो इसको सिक्स और सिक्स ट्वेल्व और छः सात और ये आठ, एटी टू बाई थ्री, ये इसका आंसर आ गया। और इसमें कांस्टेंट ऐड करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये डेफिनेट इंटीग्रल है, जो वैल्यू आई है वो कांस्टेंट आई है। समझ में आ रही बात, इसमें कोई वेरिएबल नहीं है। चले अगला एक छोटा सा क्वेश्चन और कर लेते हैं। जैसे समझो ऐसा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि इंटीग्रेट करना है जीरो से पाई बाई फोर के बीच में, फंक्शन है sine x plus cos x d x. तो हमें क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है और लिमिट है हमारी zero to pi by four. Pi by four सभी को मालूम है, pi by four is what, forty five degree. So यहाँ पे साइन एक्स, साइन एक्स का क्या होता है माइनस कॉस एक्स, और कॉस एक्स का क्या हो जाता है साइन एक्स, और लिमिट क्या है जीरो से लेके पाई बाई फोर के बीच में। ठीक है, अब हम देखते हैं एक बार लिमिट पाई बाई फोर रखेंगे तो minus cos pi by four, और यहाँ पे माइनस है और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस कॉस जीरो। समझ में आ रही बात? फिर ये हमने कौन सी लिमिट रख दी, इस पे रख दी कॉस पे। अब हम साइन पे रखेंगे तो प्लस करेंगे साइन पाई बाई फोर और माइनस करेंगे साइन जीरो। समझ में आ रही बात? अब देखें तो minus cos pi by four, minus cos pi by four क्या होता है वन बाई रूट टू। भाई कॉस पैंतालीस क्या होता है one by root two, cos zero कितना वन, प्लस साइन पैंतालीस वन बाई रूट टू और साइन जीरो कितना होता है जीरो। सो ये वाला इसको कैंसिल आउट कर दिया तो यहाँ से जो आंसर आया वो कितना आया one. So one is the right answer.
सो integration में बस इतनी जानकारी अगर आपके पास है so that is more than enough. Okay, उसके बाद हम बेसिक मैथ पढ़ रहे हैं तो उसमें कुछ और चीज़ें डिस्कस करते हैं। जैसे और ज्योमेट्री जो होती है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कौन सी भैया ज्योमेट्री? कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, उसको भी थोड़ा सा हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। So this is coordinate geometry. Coordinate geometry सभी को मालूम होता है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में होता क्या क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में सबसे पहले हमें पोजीशन पता होनी चाहिए। कोई भी अगर पॉइंट है तो उसकी पोजीशन कहाँ पे है ये हमें मालूम होना चाहिए। तो सबसे पहले हम एक कोऑर्डिनेट सिस्टम ड्रॉ करते हैं। जैसे ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक है, सभी को मालूम है। ऐसे एक बड़ा सा प्लस बना देते हैं, ये हमारा x का पॉजिटिव होता है और ये x का क्या होता है, निगेटिव। ये ऊपर y का पॉजिटिव होता है और नीचे होता है y का निगेटिव। यानी इस वाले एक्सिस पे पहले में x लिखते हैं और दूसरा y। तो यहाँ पे दोनों क्या है, पॉजिटिव हैं, x और y दोनों पॉजिटिव फर्स्ट क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, देखो x क्या है, निगेटिव, तो ये x निगेटिव और y क्या है, पॉजिटिव। थर्ड क्वाड्रेंट में देखो दोनों के दोनों निगेटिव, तो दोनों के दोनों क्या होंगे, निगेटिव। और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा x हो गया है पॉजिटिव और y हो गया है निगेटिव। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अब हम बात करते हैं पोजीशन की। किसकी? पोजीशन की। दो चार पॉइंट लेके हम डिस्कस करेंगे, दो चार पॉइंट लेंगे और उनकी पोजीशन देखेंगे, ठीक है। तो जैसे मान लो एक पॉइंट है, जैसे ये बना लेते हैं क्रॉस और बना लेते हैं भाई प्लस, ठीक है। देखें भाई इसको अगर हम देखें तो इसमें एक पॉइंट हम कोई रैंडम पॉइंट देखते हैं। रैंडम पॉइंट जैसे सपोज कि हमारा कोई P पॉइंट है और P की जो वैल्यू है यहाँ पे, आ, P की जो वैल्यू है वो कितनी है भाई, तो ये कोई पॉइंट P है और P की जो वैल्यू है वो है आपकी टू और थ्री। दोनों के दोनों पॉजिटिव है तो जाहिर सी बात है फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। X में टू जाना है तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये वन और ये टू। X में टू चले गए, y में कितना जाना है थ्री, तो ये वन हो गया, ये टू हो गया और ये थ्री हो गया। तो इससे इधर आएंगे y में और इधर ऐसे आएंगे x में, और ये जो पॉइंट निकल के आएगा ये पॉइंट होगा P और इसकी वैल्यू होगी टू और थ्री। समझ में आ रहा है बात?
ये जो पॉइंट होता है इंटरसेक्शन एक्स और वाई का, इसे बोलते हैं ओरिजिन और इसे लिखते हैं जीरो और जीरो। तो यहाँ पे ओरिजिन पे एक्स भी जीरो और वाई भी जीरो। अगर कोई पॉइंट हम लेते हैं जिसकी वैल्यू है माइनस थ्री और फोर, यानी कि x में माइनस थ्री जाना है तो ये वन हो गया, ये टू हो गया और ये थ्री हो गया। x में हम माइनस थ्री चले गए और y में क्या जाना है चार, तो ये यहाँ पे चले गए। यहाँ पे एक ऐसे हमने पॉइंट ड्रॉ करा, ये p डैश है और p डैश की वैल्यू कितनी है तो माइनस थ्री और फोर। समझ में आ रही बात। एक पॉइंट हम Q लेते हैं, Q की जो वैल्यू है वो है टू और माइनस थ्री, यानी x क्या है टू है, तो x2 यहीं पे मिल जाएगा, माइनस थ्री जाना है तो वन टू और थ्री, तो ये हो गया माइनस वन, ये हो गया माइनस टू और ये हो गया माइनस थ्री। तो इसको इधर ले गए तो ये आपका क्या हो गया टू माइनस थ्री, और ये कौन सा पॉइंट है, ये Q पॉइंट है। तो आई होप कि आपको पोजीशन तो आप समझ ही गए होंगे कि पोजीशन कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। कोई भी पॉइंट है तो उसका पोजीशन हम कैसे बताते हैं। इसके बाद जो है, इसके बाद आता है हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला आता है भैया, डिस्टेंस फार्मूला। डिस्टेंस फार्मूला आप क्लास टेंथ में भी पढ़े हैं और आपको याद भी होगा क्या होता है डिस्टेंस फार्मूला। सभी लोग एक बार लिखेंगे। तो हम कौन सा फार्मूला लिख रहे हैं, डिस्टेंस फार्मूला। ठीक है, डिस्टेंस फार्मूला जैसे टू एक्सिस के लिए होता है वैसे ही थ्री एक्सिस के लिए होता है। ठीक है, मान लो कोई पॉइंट है, जैसे एक पॉइंट है एक्स वन और वाई वन, क्या है एक्स वन और वाई वन पी है, और क्यू एक पॉइंट है जो कि कौन सा है एक्स टू और वाई टू। अगर एक्स वन और वाई वन पी और क्यू के बीच के डिस्टेंस अगर कोई पूछे तो क्या होगा, पी क्यू होगा, और पी क्यू की जो वैल्यू आ जाएगी यही डिस्टेंस होगी, और डिस्टेंस क्या हो जाएगी under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। अगर आपने एक्स वन पहले लिखा है तो इधर वाई वन पहले लिखना ज़रूरी है। ओके, इसके बाद हमारा आता है स्लोप ऑफ लाइन। क्या आता है, स्लोप ऑफ लाइन। तो स्लोप ऑफ लाइन क्या होता है, देखो इसमें स्लोप ऑफ लाइन, कोई भी लाइन है उसका हमें क्या निकालना है, स्लोप निकालना है, ठीक है। स्लोप होता क्या है, तो स्लोप जैसे मान लो ये, ये हमने बना दिया, ठीक है। यहाँ पे एक ऐसे लाइन है, इसका अगर मुझे स्लोप निकालना है तो जाहिर सी बात है इसका एक पॉइंट तो ये है और एक पॉइंट ये है। इसको मैं अगर ऐसे ड्रॉ करूं तो ये कुछ ऐसे आ जाएगा, और यहाँ पे ड्रॉ करूं तो ये कुछ ऐसे आ जाएगा भाई, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एक्स वन और ये हो जाएगा इसका एक्स टू, ये हो जाएगा इसका वाई वन और ये हो जाएगा इसका वाई टू। तो यहाँ से अगर मैं ऐसे इसको मिला देता हूँ तो ये वाला जो एंगल है थीटा, तो जो ये m is equal to क्या होता है, tan theta. M is equal to क्या होता है, tan थीटा। और tan थीटा होगा क्या, tan थीटा ये वाली side perpendicular by base, perpendicular क्या है, ये y two minus y one है परपेंडिकुलर, यही तो परपेंडिकुलर है, यही वाली चीज़ तो क्या है, परपेंडिकुलर है, और ये वाली चीज़ क्या है हमारी, बेस है, तो परपेंडिकुलर बाई बेस होता है। तो यहाँ से जो परपेंडिकुलर है आपका y two minus y one है और बेस क्या है x two minus x one. तो यहाँ से tan थीटा क्या हो जाएगा आपका y two minus y one divide by x two minus x one. तो यहाँ से जो m आ गया slope of line which is y two minus y one divide by x two minus x one. तो ये क्या आ गया, स्लोप हो गया। स्लोप क्या होता है, m होता है, m is what, tan theta, ठीक है। इसके बाद हम अगर हम बात करें इक्वेशन ऑफ लाइन की, इक्वेशन ऑफ लाइन, कोई भी लाइन है उसका इक्वेशन अगर हमें निकालना है तो हम क्या करते हैं, y minus y one that is m time x minus x one, ठीक है। ये क्या होता है, इक्वेशन ऑफ लाइन। इसको अगर m की वैल्यू हम पुट करें तो y minus y one is equal to m की वैल्यू क्या है, y two minus y one divide by x two minus x one into x minus x one. So this is the equation of line passing, uh, through two point, okay. उसके बाद एक और होता है y is equal to m x plus c। कोई भी लाइन है जिसका हमें स्लोप गिवन है और c क्या होता है, इंटरसेप्ट। तो हम इस इक्वेशन का यूज़ करके उस पर्टिकुलर लाइन का क्या हम बता सकते हैं, इक्वेशन बता सकते हैं, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं, आगे और कुछ चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जैसे मान लो आप जैसे Quadratic equation बीच में मिल गया, तो Quadratic equation होता क्या है, तो Quadratic equation हम पढ़ लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा।
Quadratic equation. Quadratic equation क्या होता है सभी को मालूम है, बच्चों ने टेंथ में पढ़ रखा है कि कोई भी इक्वेशन है जो a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म में है, अगर ए की वैल्यू ज़ीरो नहीं है तो इस टाइप का कोई भी इक्वेशन क्या होता है, Quadratic equation होता है। और इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो इसके दो रूट्स निकल के आते हैं, एक मान लो अल्फ़ा है और दूसरा क्या है, बीटा। अब ये रूट्स क्या होते हैं, रूट्स एक ऐसी वैल्यू होती है कि इस वैल्यू को अगर इस इक्वेशन में रख दिया जाए वेरिएबल्स की जगह तो ये इक्वेशन क्या होना चाहिए, सेटिस्फाई होना चाहिए, यानी कि इसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए, ज़ीरो आनी चाहिए। तो सबसे पहले हम सम ऑफ रूट्स देखते हैं। सम ऑफ रूट्स क्या होता है, alpha plus beta which is minus b by a, और product of root which is alpha into beta which is c by a. ठीक है, Quadratic equation को अब हमें क्या करना है भैया, सॉल्व करना है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है which is x is equal to minus b plus minus root b square minus four a c divide by two a. ठीक है, तो ये फॉर्मूला है Quadratic equation को सॉल्व करने के लिए। कभी-कभी क्या होता है, स्प्लिटिंग से सॉल्व नहीं होता तो क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करना अधिक बेटर होता है। मिड टर्म स्प्लिट करके भी हम निकालते हैं ना एक्स की वैल्यू, और कुछ ऐसे इक्वेशन आ जाते हैं कि हम फैक्टर ही नहीं समझ पा रहे हैं, क्या ऐड करें, क्या मल्टीप्लाई करें, कौन से नंबर सेलेक्ट करें। So then in that condition you use that particular formula. Okay, यहाँ पे जो ये b square minus four a c है विच इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट, इसे क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। और जो ये डिस्क्रिमिनेंट होता है, अगर d की value greater and equal to zero है तो जो रूट्स निकल के आते हैं वो कैसे होते हैं, रियल होते हैं। और इस d की वैल्यू अगर लेस देन ज़ीरो है तो जो रूट्स निकल के आते हैं वो कैसे होते हैं, इमेजनरी होते हैं, काल्पनिक रूट्स होते हैं। और इमेजनरी रूट्स के लिए आयोटा वाला आपने पढ़ा होगा ना चैप्टर, मैथ्स वाले लोगों ने पढ़ा होगा आयोटा वाला, ठीक है, आयोटा की power four that is one, minus root में माइनस वन होता है विच इज कॉल्ड आयोटा। इतना हमें डिस्कस करने की आवश्यकता विशेष नहीं है। आगे अगर हम देखें तो आगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक और हो जाता है जिसे बोलते हैं लॉगरिदम। लॉगरिदम क्या होता है, लॉगरिदम यानी लॉग। ठीक है, अब मान लो टेन की power x that is any number, ठीक है, तो यहाँ से log n base ten what is x हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही बात?
यानी कि अगर आप देखो टेन की पावर टू कितना हो रहा है, हंड्रेड। समझ में आ रही बात? तो यानी कि लॉग टेन की power hundred which is what, two. समझ में आ रही बात? ये हो गया। तो ये तो बेसिक हो गया लॉग, हम कैसे लॉग करते हैं और कैसे इसको सॉल्व करते हैं। लॉग में भी कुछ फॉर्मूले हैं, जैसे लॉग है, आप देखो ऐसे कुछ दिया हुआ है, जैसे है log x plus log y, so ये क्या हो जाता है लॉग एक्स वाई। समझ में आई बात? जैसे लॉग है, एक्स है, माइनस है लॉग वाई, तो यहाँ से आ जाएगा log x divide by y. समझ में आ रही बात? जैसे लॉग है, एक्स की पावर वाई है, तो हम वाई लॉग एक्स लिख सकते हैं इसको। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है, ये बेसिक फॉर्मूले हैं, इनको आपको याद रखना है। जैसे लॉग जो टू होता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, three point three zero one zero, और लॉग थ्री की जो वैल्यू निकल के आती है which is point four double seven one, और लॉग ज़ीरो होता है which is zero. Log one क्या होता है, ज़ीरो। समझ में आई बात? लॉग वन क्या हो जाएगा, log one is equal to क्या हो जाएगा, ज़ीरो। इसका मतलब क्या है, टेन की पावर ज़ीरो क्या होता है, वन होता है, ऐसे ही तो हम लिखते हैं। और यहाँ पे जो ये इसका लॉग का जो बेस है विच इज़ what, ten. ठीक है, आगे देखते हैं, आगे की कुछ चर्चाएँ और कर लेते हैं। अभी कहाँ पहुँच गए अपन, ज़्यादा नहीं, हाँ। इसके बाद है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसको हम बोलते हैं एपी। क्लास टेंथ में एपी आपने पढ़ा होगा। एपी होता क्या है? तो एपी आपको ये समझना है कि कोई भी जैसे नंबर है, जैसे मैंने ऐसे लिख दिया टू, उसके बाद आ गया फाइव, उसके बाद लिख दिया हमने एट, उसके बाद लिख दिया इलेवन, इसके बाद हमने लिख दिया फोर्टीन। तो ऐसे अगर कोई सीरीज़ है, यहाँ पे अगर हम डिफरेंस देखें तो फाइव में अगर हम टू में अगर थ्री जोड़ दें तो फाइव आ जाएगा, फाइव में अगर थ्री जोड़ दें तो एट आ जाएगा, एट में अगर थ्री जोड़ दें तो इलेवन आ जाएगा, इलेवन में थ्री जोड़ दें तो क्या आ जाएगा, फोर्टीन। तो यहाँ पे दो टर्म के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या है, कांस्टेंट है। ये हमारा फर्स्ट टर्म हो गया जिसे हम बोलते हैं ए वन, ये हमारा सेकेंड टर्म हो गया ए टू, ये हमारा थर्ड टर्म हो गया ए थ्री, ये हमारा फोर्थ टर्म हो गया ए फोर, ये हमारा फिफ्थ टर्म हो गया ए फाइव। ठीक है, तो जो जनरल टर्म होता है, अगर कोई भी टर्म हमें निकालना है तो ए एन अगर निकालना है तो वो होता है a plus n minus one into d.
जैसे कोई भी AP का कोई भी हमें टर्म निकालना, जैसे मान लो यही AP है, इसका हमें 15 टर्म निकालना है, ए फिफ्टीन निकालना, तो हम क्या लिखेंगे, a plus N minus one यानी fifteen minus one, so fourteen into D. A कितना है, टू है, प्लस करेंगे फोर्टीन और common difference, D is the common difference, और यहाँ पे कॉमन डिफरेंस कितना है, थ्री है। तो अगर इसको सॉल्व करें तो टू प्लस फोर्टीन थ्री सा फोर्टी टू, तो यहाँ से forty two and two which is what, forty four. So this is the, uh, fifteenth term of that particular AP. अगर मुझे सम करना है, अगर इसी AP का क्या करना है, सम करना है, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है S N, S N is equal to N by two, उसके बाद two A plus N minus one into D. ठीक है, ये फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। इस फॉर्मूले में अगर मैं फिफ्टीन टर्म का सम निकालूं तो एस फिफ्टीन लिखूंगा, तो यहाँ पे फिफ्टीन डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। टू टाइम्स ए लिखूंगा, ए की वैल्यू टू है तो टू एंड टू कितना हो जाएगा, four plus fourteen into D, D is the three. तो यहाँ से अगर मैं देखूँ फिफ्टीन बाई टू और यहाँ पे क्या है, फोर है, और ये क्या है, बयालीस। तो यहाँ से क्या आ गया, फिफ्टीन इंटू बयालीस में चार जोड़ा तो ये आ गया आपका छियालीस डिवाइड बाई दो, तो दो से इसको करा तो ये आ गया तेईस। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह से तीन बार में पैंतालीस, कैरी आया आपका फोर, पंद्रह से दो बार में तीस और तीस और चार चौंतीस। तो पहले पंद्रह टर्म का जो सम होगा वो कितना होगा, three four five. So this is the S fifteen. ठीक है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। उसके बाद कुछ स्टैंडर्ड फार्मूला है, जैसे मान लो हमें one plus two plus three plus four plus ऐसे ऐसे करके कोई एन नंबर तक जाना है, तो इसका जो रिजल्ट आता है वो होता है N into N plus one divide by two. अगर मुझे इसी का स्क्वायर करना है, A square plus two square plus three square, यहाँ पे फोर आएगा, फाइव नहीं आएगा, three square plus four square and so on N square तक जाना है, तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है N into N plus one and two N plus one divide by six. ठीक है, तीसरा जो फॉर्मूला है क्यूब का, one cube plus two cube plus three cube plus four cube and so on N cube. तो ये जो पहला वाला फॉर्मूला है ना, उसी का स्क्वायर कर दो सिंपली, तो n into N plus one by two का होल स्क्वायर, तो ये क्यूब वाला फॉर्मूला आ जाएगा। समझ में आ रही बात? इन फॉर्मूलों को भी आपको याद रखना है।
इसके बाद एक आता है कंपोनेंटो डिविडेंडो थ्योरम। क्या? कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। इसका भी यूज़ कभी-कभी मैथ्स में होता है, तो इसको भी आपको याद रखना। जैसे मान लो कोई वैल्यू है p by q which is a, ये हो गया, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, हम इसको p plus q divide by p minus q, तो इसको हम a plus b divide by a minus b क्या कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रही बात? ये आता कैसे है, तो आता कैसे है इसकी जानकारी आपको बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर जानकारी आपको चाहिए तो आपको करना क्या है, पहले दोनों साइड एक बार प्लस वन कर दो, फिर एक बार दोनों साइड माइनस वन कर दो, फिर उसको डिवाइड कर दो, तो यही रिजल्ट आ जाएगा। समझ में आ रही बात? क्या करना है, पहले दोनों साइड प्लस वन कर दो, फिर दोनों साइड माइनस वन कर दो, जो रिजल्ट है उसको डिवाइड कर दो, तो यही रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। समझ में आ रही बात? तो ये कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें थी जो मैंने आपको डिस्कस करी, और ये मैथ्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो ये आपको याद रख लेना है। समझ में आ रही बात? इसके बाद अगली क्लास में जो अगला हमारा लेक्चर होगा उसमें हम यूनिट एंड मेजरमेंट पढ़ने वाले हैं, और उसमें हम नीट के पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे। जो नीट है उसके पी वाई क्यू भी सॉल्व करेंगे एंड पूरी की पूरी थ्योरी को भी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। So what you have to do, you just subscribe the channel and press the bell button, जिससे कि अपकमिंग जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलने मिलती रहे और आपको प्रॉपर वीडियो भी मिलती रहे और आपकी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन दिशा मिल सके। So thank you very much and wish you all the best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।